हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Jarvis Campus में। आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि जो एस्टिमेशन हमने पढ़ा नियरेस्ट टू टेन या फिर नियरेस्ट टू हंड्रेड या फिर थाउजेंड, राइट। अभी आपको कोई भी नंबर को एस्टिमेट करने के लिए बोला जाता है तो आप इजीली एस्टिमेट कर पाओगे। यस, अभी यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं तो कि जैसे हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन करते थे कोई भी नंबर का, राइट, तो उसी तरह से क्या आपको कोई भी नंबर दिया गया हो और बोला जाता है कि estimate the sum, estimate the sum यानी कि सिर्फ सम करने के लिए बोला जाता था तो आप एडिशन कर देते थे, पर अभी यहाँ पे क्या बोला गया है कि estimate the sum, estimate the sum यानी कि आपको सम का एस्टिमेशन यहाँ पे निकालना है। तो अभी ये कैसे होगा, तो कि क्या आप पहले सम अप्लाई करोगे फिर उसका एस्टिमेशन निकालोगे? नहीं, यहाँ पे जो भी नंबर आपको दिए जाते हैं तो उसको नियरेस्ट टू दी टेन या फिर नियरेस्ट टू दी थाउजेंड या फिर नियरेस्ट टू द हंड्रेड आपको यहाँ पे एस्टिमेट करना पड़ेगा और बाद में उसका सम अप्लाई करेंगे, राइट। तो यहाँ पे देखो आपको दो नंबर दिए गए <clears throat> 346, 562। अभी 346 एंड 562 है। अभी आपको बोला जाता है कि दोनों नंबर का एडिशन करना है, राइट। तो आप क्या करोगे, तो आप सबसे पहले चेक करोगे 346 है और 562 है, तो कि तीन डिजिट वाले दोनों नंबर है, तो नियरेस्ट टू दी हंड्रेड प्लेस का राउंड ऑफ कर लेते। तो 346 है यानी कि 46, 46 यानी कि लेस देन 50, लेस देन 50 है यानी कि हम क्या कर देंगे 300 कर देंगे इसको। 562 है ग्रेटर देन 50 है, क्या 500 नहीं, 62 ग्रेटर देन 50 है, इसलिए यहाँ पे 500 की जगह पे क्या कर देंगे 600 कर देंगे। अब यहाँ पे देखो तो 300 प्लस 600 यानी कि क्या हो जाएगा 900। तो कि इस एस्टिमेटेड सम यहाँ पे क्या मिल रहा है हमें 900। तो आप कोई बोलेगा कि सर क्या हर बार सम के लिए तीन डिजिट ही आएंगे? नहीं, अभी ऐसा भी हो सकता है चार डिजिट वाला नंबर और तीन डिजिट वाला नंबर भी हो सकता है। तो जब भी चार डिजिट और तीन डिजिट वाला नंबर हो तो वहां पे आपके क्या करना पड़ेगा, क्योंकि जब भी ऐसा आता है तब आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि नियरेस्ट टू दी टेन या फिर हंड्रेड या फिर टेन थाउजेंड या फिर थाउजेंड कौन सा करेंगे एस्टिमेशन। तो चेक करते हैं पहले एग्जांपल। तो यहाँ पे जब भी आपको ऐसा बोला जाता है कि फोर डिजिट वाला है एक नंबर और उसके साथ थ्री डिजिट वाला नंबर है और उन दोनों का एडिशन करना है, तो वहां पे आप round, nearest to the round off कौन सा करेंगे, टेंस वाला, हंड्रेड वाला, थाउजेंड वाला, कौन सा करेंगे यहाँ पे nearest to the round off? तो कि उसको डिपेंड करता है कि कौन से दो डिजिट दिए गए, राइट। यानी कि यहाँ पे आप देखो तो एग्जाम्पल आपको दिया गया है 5623, उसका एडिशन आपको करना है 462 से। जब भी आप यहाँ पे नियरेस्ट टू दी थाउज़ेंड करते हो, nearest to the thousand place पे करोगे तो 50623 था तो उसमें 623 ग्रेटर देन 500 है तो आप बोलेंगे एक थाउज़ेंड यहाँ पे ऐड हो जाएगा, यानी कि 6000 हो जाएगा, राइट। पर ये जो 462 है उसके क्या करेंगे, 462 यानी कि तो सब जीरो हो जाएंगे, यानी जीरो नहीं, ऐसा नहीं होता। अभी यहाँ पे देखो तो यहाँ पे जब भी एस्टिमेशन करना हो तो इक्वल एस्टिमेशन करेंगे, ईच नंबर का एस्टिमेशन इक्वल होगा, यानी कि 5623 है तो उसको नियरेस्ट टू दी 100 प्लेस पे यहाँ पे एस्टिमेट करो, यानी कि 23, 23 यानी कि लेस देन 50, लेस देन 50 यानी कि 5600 ही रहेगा। और ये फोर था, 462 था, नियरेस्ट टू दी 100 प्लेस का आपको एस्टिमेशन करना है तो 62 की जगह पे क्या हो जाएगा, 62 यानी कि ग्रेटर देन 50, ग्रेटर देन 50 यानी कि 4 की जगह पे 5 आ जाएगा। 5600 प्लस यहाँ पे 500 ऐड करेंगे, यानी कि हमें क्या मिला तो कि 6100 मिल गया। तो यही हो गया हमारा एस्टिमेटेड सम। अभी यहाँ पे आपको बोला जाता है कि सब्ट्रैक्शन अप्लाई करना है तो आप इजीली सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्शन अप्लाई कर दोगे कि 60 माइनस थर्टी तो 30 आ गया, या फिर 62 माइनस थर्टी सिक्स है तो वो आप इजीली अप्लाई कर दोगे। पर आपको बोला जाता है एस्टिमेटेड, ऐसा बोला गया हो तो एस्टिमेटेड सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन तो करना आता है पर एस्टिमेटेड सब्ट्रैक्शन तो यस यही चीज़ है यहाँ पे कि जैसे आपने एस्टिमेटेड सम किया उसी तरह से यहाँ पे एस्टिमेटेड सब्ट्रैक्शन आता है कि जहाँ पे अब आपको यहाँ पे देखो तो जो एग्जांपल अभी हमने लिया 5623 और 462 का, वहाँ पे प्लस की जगह पे अगर माइनस होता, प्लस की जगह पे माइनस होता तो वहाँ पे क्या होता तो कि 5600 माइनस 500 हो जाता, यानी कि 5100 आपका आंसर आ जाता, राइट। तो ये था हमारा estimated sum and estimated subtraction. अगर आपको पूछा जाता है कि मल्टीप्लीकेशन पर कैसा, सीधा तो आएगा नहीं ना अभी, जैसे कि अपने सम और मल्टीप्लीकेशन, सम और सब्ट्रैक्शन किया एस्टिमेटेड, वैसे ही एस्टिमेटेड मल्टीप्लीकेशन अगर पूछा जाता है तो वहां पे आप क्या करोगे, तो ये एकदम सिंपल है। एस्टिमेटेड मल्टीप्लीकेशन जब आता है ना तो हमें इंडिविजुअली यहाँ पे हर एक नंबर का राउंड ऑफ करना पड़ेगा। जैसे हमने सम और सब्ट्रैक्शन में क्या करता था, दोनों नंबर का इक्वली राउंड ऑफ करते थे, पर यहाँ पे दोनों का इक्वली राउंड ऑफ करने की जरूरत नहीं, यहाँ पे इंडिविजुअली राउंड ऑफ करेंगे। जैसे कि हमारा पहला जो एग्जांपल था वही यहाँ पे ले लेते, 5623 मल्टीप्लाई बाय 462 है। जो भी 5623 है तो उसको राउंड ऑफ करेंगे नियरेस्ट थाउजेंड प्लेस पे, और जो दूसरा नंबर है उसका नियरेस्ट 100 प्लेस का हम यहाँ पे राउंड ऑफ करेंगे। तो जब नियरेस्ट थाउजेंड प्लेस पे five hundred sixty two, five thousand six hundred twenty three है उसका राउंड ऑफ करेंगे तो 623 ग्रेटर देन 500 यानी कि एक नंबर बढ़ जाएगा, यानी कि 5 की जगह पे 6000 लिख देंगे। और ये फोर्थ और ये 4000 और ये 462 है तो 62 यानी कि ग्रेटर नंबर, यानी कि यहाँ पे भी एक नंबर बढ़ जाएगा, यानी कि 500 हो जाएगा। तो यानी कि अभी यहाँ पे 6000 मल्टीप्लाई बाय 500, तो अगर यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन जब आप अप्लाई करते हो तो आपको क्या मिलेगा, 30 लाख मिल जाएगा आंसर। तो यस, इसी तरह से आपको कोई भी सम दिया गया हो या यहाँ पे कोई भी आपको बोला जाए कि एस्टिमेटेड सम फाइंड करो या फिर एस्टिमेटेड सब्ट्रैक्शन फाइंड करो या फिर एस्टिमेटेड मल्टीप्लिकेशन फाइंड करने के लिए बोला जाता है, तो आप इजीली फाइंड कर पाओगे। Thank you.